Okay my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे होंगे। और देखिए, अब आप ये कमेंट मत कर दीजिए कि भैया आप कॉपी कर रहे हैं। दोस्त, कॉपी कर रहे हैं तो क्या हो गया, दुनिया कॉपी के साथ ही चलता है। तो पूरा दुनिया जो है वो ट्रेंड के साथ चलता है और ट्रेंडिंग में जो है कैसे हैं आप लोग, तो वैसे आप लोग अच्छे होंगे। So let's proceed to the topic. आज के टॉपिक में जाते हैं। देखिए, ये वीडियो सारे टीचर्स, सारे स्टूडेंट्स, वेस्ट बंगाल के सारे बच्चों के लिए, क्योंकि ये जो वीडियो है, इस वीडियो में स्कूल लेवल से लेकर के यूनिवर्सिटी लेवल के सारे लोगों के कुछ कंफ्यूजन्स क्लियर हो जाएंगे। कुछ ऐसे सवालों के आपको जवाब मिल जाएंगे जो आप बहुत दिन से ढूंढ रहे हो। जैसे कि बच्चे ये सोच रहे हैं कि स्कूल कब से जाएंगे। जो एचएस के बच्चे हैं वो सोच रहे हैं कि भाई एग्जाम का डेट तो आ गया, रूटीन कब आएगा। और जो बच्चे कॉलेज में हैं वो ये सोच रहे हैं कि भाई कॉलेज कब से जाएंगे, भाई बहन लोग से मिलेंगे कब कॉलेज में जा कर के। कुछ इन सवालों का जवाब मैं आपको आज दूंगा। अब आप सोचेंगे कि भाई आप ये क्या दिखा रहे हैं हम लोग को स्क्रीन पर। ये पार्थो चैटर्जी हमारे स्टेट के एजुकेशन मिनिस्टर, उन्होंने बंगाली में बहुत ही खूबसूरत सा इंटरव्यू आज दिया। उनका इंटरव्यू का मैं आपको स्नैप दिखाता हूं। देखिए उन्होंने क्या बोला, मैं आपको नहीं सुनाऊंगा क्योंकि अगर आपने सुना होगा तो फिर आपको मेरा वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा। उन्होंने क्या-क्या कहा है उनके इस वीडियो से, उनके इस इंटरव्यू से, और आज जो सोर्सेज से मुझे पता चला है, कुछ सवालों के जवाब मैं आपको देता हूं। पहला सवाल ये है कि स्कूल कब खुलेगा। तो सुनिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, schools are to be remain close till thirty June. जितने भी स्कूल्स हैं वो सारे स्कूल 30 जून तक बंद रहेंगे। ओ my God, ये थोड़ा सैड न्यूज़ हो गया। बट दोस्त, न्यूज़ सैड और गुड नहीं होता है, न्यूज़ न्यूज़ होता है। तो यहाँ से एक बात पता ये चला कि आपके छोटे भाई बहन लोग जो लोग भी एचएस में पढ़ रहे हैं, जो क्लास ट्वेल्थ तक के बच्चे हैं, स्कूल लाइफ के जितने बच्चे हैं, उन लोगों को 30 जून तक एंजॉय करना है, 30 जून तक मज़े लेने हैं, घर में बस एंजॉय करिए और लॉकडाउन को मज़ा लीजिए। अब आते हैं स्कूल के बाद हम लोग एचएस के बच्चों के लिए। एचएस के बच्चों का बात बाद में बताएंगे, पहले बताते हैं आपको कॉलेज के बच्चों के लिए। बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं कि कॉलेज कब से खुलेगा, क्या कॉलेज 1 जून से खुल जाएगा? चलिए सोचिए आप। तो दोस्तों, कॉलेज के बारे में पार्थो चैटर्जी ने, उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ कब से खुलेंगे, एग्जाम्स क्या होगा और क्या नहीं होगा, वो डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी के ऊपर, जिस यूनिवर्सिटी से आपका कॉलेज जुड़ा हुआ है। जैसे हम लोग University Of Calcutta से पढ़े हैं, तो हमारे कॉलेजेस में क्या नोटिफिकेशन आएगा क्या नहीं आएगा, वो डिपेंड करता है हमारे यूनिवर्सिटी के ऊपर। अगर आप बर्दवान यूनिवर्सिटी में हो या बर्दवान यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए कॉलेज में हो तो आपको बर्दवान यूनिवर्सिटी का वेबसाइट देखना है। अगर आप कैलकाटा यूनिवर्सिटी में हो तो आपका सेमेस्टर का एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे, होंगे तो कब होंगे, उसके लिए आपको वेबसाइट विजिट करना है। और आपके कॉलेज और यूनिवर्सिटी के ऊपर छोड़ दिया गया है कि कॉलेजेस कब से स्टार्ट होंगे। तो दोस्तों, अभी तक ऐसा कुछ भी क्लैरिफिकेशन नहीं है कि 1 जून से कॉलेज स्टार्ट होगा या नहीं होगा, वो आपके यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है कि आपका यूनिवर्सिटी कब से स्टार्ट करने वाला है। तो ये पार्ट भी क्लियर। तीसरा और लास्ट पार्ट है, एचएस का एग्जाम कैंसिल हो जाएगा क्या? ये सवाल बहुत बच्चे पूछ रहे हैं कि अगर 30 जून तक स्कूल बंद रहेगा तो क्या एचएस का एग्जाम कैंसिल हो जाएगा?
अरे भाई, पार्थो चैटर्जी सर ने ये बात एकदम क्लियर कर दिया कि एग्जाम्स होंगे होंगे, लेकिन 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 एक बहुत ही मज़ेदार बात मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर नहीं किया तो कर दीजिए, कर दीजिए, जल्दी करिए, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ ही आपको बताऊंगा। तो पार्थो चैटर्जी सर ने आज कहा है कि स्कूल्स जो है वो 30 जून तक बंद रहेंगे। तो बहुत सारे बच्चों ने मुझे टेक्स्ट किया कि अगर स्कूल 30 जून तक बंद रहेंगे तो एच एस एग्जाम 29 जून को कैसे होगा? तो पार्थो चैटर्जी सर ने कहा कि 29 जून का एग्जाम, सेकेंड जुलाई का एग्जाम और 6 जुलाई वाला एग्जाम्स होंगे, होंगे एंड होंगे, माने होबे, होबे एंड होबे, एग्जाम्सटा होबे। बट एक यूनिक बात जो आपको मैं बता रहा हूँ, जो शायद आपको नहीं पता होगा या पता होगा तो बहुत अच्छा बात है, कि उन्होंने कहा है कि if required, यदि लागे, अगर ज़रूरत पड़ा तो कॉलेजेस को यूज़ किया जाएगा एग्जाम्स लेने के लिए, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए, हेल्थ प्रोटोकॉल्स को मेंटेन करने के लिए कॉलेजेस को यूज़ किया जाएगा बच्चों का एग्जाम्स लेने के लिए। My dear students, so I hope you might have got the answer of all the questions that had been striking in your mind till now. So schools 30 जून तक बंद रहेंगे। कॉलेजेस का डिसीजन कॉलेज आपको यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से मिलेगा। स्कूल एच एस एग्जाम्स होंगे, होंगे एंड होंगे। तो आप लोग ये प्लीज़ मत समझिए कि एच एस एग्जाम्स नहीं होंगे या एच एस एग्जाम कैंसिल हो गए हैं। एच एस एग्जाम्स होंगे 29 जून, 2 जुलाई और 6 जुलाई को एग्जाम्स होंगे। ये तीन डेट है, बट उसका रूल्स, रेगुलेशन, प्रोटोकॉल्स सारा आपको दे दिया जाएगा, धीरे धीरे सारा चीज़ इशू कर दिया जाएगा। Thank you so much my dear students and love you all.